सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल Examमंथन24x7 को और बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे आपको हमारी सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे।
Hello students, welcome to exam Manthan. मैं विकास आप सभी का Exam manthan पर स्वागत करता हूं। देखिए, इस वीडियो के अंतर्गत हम बात करने वाले हैं बौद्ध स्थापत्य पर। ठीक है, यदि प्रीलिम्स हो या फिर हम कह सकते हैं यदि ग्रुप डी लेवल से भी लेकर चलें तो इससे डायरेक्टली क्वेश्चन पूछे जाते हैं। यदि हम स्टेट पीसीएस पीएससी एग्जामों की बात करें तो इनसे रिटर्न में भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। यदि रिटर्न में क्वेश्चन पूछे जाएं तो आप आसानी से लिख सकते हैं, आपकी समझ डेवलप होगी। वरना आप वन लीनियर क्वेश्चन आज की क्लास से खुद बना सकते हैं। जैसे जैसे मैं पढ़ाता जाऊंगा साथ ही साथ बताता भी चलूंगा कि इससे किस प्रकार डायरेक्टली क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। ठीक है, इस वीडियो के अंतर्गत बेसिकली हम कवर करने वाले हैं बौद्ध स्थापत्य को, और बौद्ध स्थापत्य के अंतर्गत भी हम स्तूप पर, स्तूपों पर बात करेंगे। ठीक है ना, चैत्य, विहार, स्तंभ लेख, इन पर आने वाले समय में बात करेंगे। ठीक है, बौद्ध साहित्य स्थापत्य के अंतर्गत आज हम स्तूपों पर बात करने वाले हैं। चैत्य, विहार और स्तंभ लेख, इन पर आने वाले समय में बात करेंगे। ठीक है, तो आपका काम रहेगा केवल और केवल वीडियो को एंड तक अच्छे से सुनना। ठीक है, बाकी आप मेरे पर छोड़ दीजिए किस प्रकार इससे क्वेश्चन पूछे जाएंगे और किस प्रकार मुझे समझाना है। छोटी सी वीडियो रहेगी, आपको एंड तक सुनते रहना है केवल और केवल। ठीक है, चलिए आज की क्लास शुरू करते हैं। देखिए, बौद्ध धर्म के बारे में हम पहले पढ़ चुके थे। ठीक है, बौद्ध धर्म से किस प्रकार क्वेश्चन पूछे जाते हैं उन पर हमने बात कर ली थी जब हमने एंशिएंट इंडिया पढ़ा था, बौद्ध के जन्म वगैरह सब पर बात कर ली थी। अब हमारी बारी है स्तूपों पर बात करने की। देखिए, स्तूपों पर किस प्रकार क्वेश्चन पूछे जाते हैं, सबसे पहले ये समझिए बौद्ध स्थापत्य होते कितने प्रकार के हैं। देखिए, बौद्ध स्थापत्य मुख्य रूप से चार प्रकार के हम, हम पढ़ने वाले हैं आने वाले लेक्चर्स के अंतर्गत। जैसे कि सबसे पहले स्तूप, जो कि हम आज पढ़ने वाले हैं, फिर चैत्य पढ़ने वाले हैं, फिर विहार और लास्ट में स्तंभ लेख। यदि सबसे पहले बात करें स्तूप, स्तूप क्या होते थे? देखिए, मतलब शरीर के अवशेषों को ऊपर बना एक मिट्टी का टीला, वो कहलाता था स्तूप। ठीक है, शरीर के विभिन्न टुकड़ों पर या फिर अवशेषों पर बना मिट्टी का एक टीला, वो कहलाता था स्तूप। यदि हम बात करें चैत्यों की, तो जहां पर भिक्षु और भिक्षुणी बौद्ध धर्म के पूजा करते थे या फिर अपनी शिक्षा ग्रहण करते थे, उन्हें चैत्य कहा गया। ठीक है, यदि हम बात करें विहार की, तो जहां पर भिक्षु और भिक्षुणी बौद्ध धर्म से संबंधित अपना जीवन यापन करते थे, रहते थे, उसे कहा जाता था विहार। ठीक है, नेक्स्ट हम बात करें स्तंभ लेख, तो बौद्ध धर्म में जिनकी सहायता से समझाने की कोशिश की गई है, बौद्ध धर्म को जिन चीजों की सहायता से समझाने की कोशिश की गई है, उन्हें कहा गया है स्तंभ लेख। यानी बौद्ध धर्म के बारे में हमें देश विदेशों में प्रचार देखने को मिलता है, यहाँ तक कि चीन, भूटान, नेपाल, अमेरिका, इन देशों तक हमें बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार देखने को मिलता है।
तो उन्हें समझाया किस माध्यम से गया, तो राजा जैसे जैसे राजा बढ़ते गए आते गए उनके द्वारा स्तंभ लेख लिखवाए गए, उन स्तंभ लेखों के द्वारा ही हमें इनके बारे में जानकारी प्राप्त होती है। ठीक है, तो स्तंभ लेख क्या हुए? बौद्ध धर्म के प्रचार के द्वारा, प्रचार का साधन था स्तंभ लेख। ठीक है, वैसे हम एंशिएंट इंडिया के अंतर्गत स्तंभ लेखों पर बात कर चुके हैं, लेकिन फिर भी हम बौद्ध स्थापत्य पढ़ेंगे तो इन पर भी बात एक बार जरूर करेंगे। ठीक है, उसके बाद हम पढ़ने वाले हैं स्तूप। स्तूप भी हमारे चार प्रकार के होते हैं। कौन-कौन से स्तूप होते हैं? एक होते हैं देखिए हमारे शारीरिक स्तूप। कौन से? शारीरिक स्तूप। ठीक है, पहले होते हैं हमारे शारीरिक स्तूप। यदि सेकंड पर बात करें तो सेकंड होते हैं हमारे कौन से? पराभौमिक स्तूप। यदि थर्ड पर हम बात करें तो थर्ड होते हैं हमारे उद्देशिका और फोर्थ होते हैं हमारे संकल्पित। ठीक है, संकल्पित स्तूप। यदि हम बात करें शारीरिक स्तूप की तो शरीर के अवशेषों पर बने स्तूप, शरीर के अवशेषों पर बने स्तूप, जैसे कि आप क्या होता है, हिंदू धर्म में दाह संस्कार होता है। ठीक है, दाह संस्कार हुआ, उसकी मिट्टी ली, ठीक है ना, उसकी मिट्टी को दस जगहों पर बांटा और दस जगहों पर स्तूप बना दिए, वो होते हैं हमारे शारीरिक स्तूप। ठीक है ना, शरीर के अवशेषों पर बने स्तूप। नेक्स्ट हम बात करें पराभौमिक स्तूप जो होते हैं, जिसके स्तूप बनाना है, जैसे कि मान लीजिए बौद्ध गौतम बुद्ध का स्तूप बनाना है, कौन सा वाला? पराभौमिक स्तूप बनाना है, तो बौद्ध के द्वारा जिन चीजों का प्रयोग किया गया था उनके ऊपर बने स्तूप क्या कहलाते हैं? वो कहलाते हैं पराभौमिक स्तूप। अब मान लीजिए उनके शिष्य का स्तूप बनाना है तो उनके शिष्य के द्वारा जो चीजें प्रयोग की गई थी उनके ऊपर बने स्तूप क्या कहलाते हैं? वो भी पराभौमिक स्तूप कहलाते हैं। यानी बौद्ध धर्म से संबंधित जिस भी व्यक्ति का स्तूप बनाना है उसके द्वारा प्रयोग की गई चीजों के ऊपर बने स्तूप कहला-, क्या कहलाते हैं? पराभौमिक स्तूप। उसी प्रकार ना कि गौतम बुद्ध बल्कि किसी भी बौद्ध धर्म के व्यक्ति का शारीरिक स्तूप बनाना है तो उसके अवशेषों पर, शरीर के अवशेषों पर बना स्तूप उसका शारीरिक स्तूप कहलाएगा। मान लीजिए उपाली गौतम बुद्ध के शिष्य रहे थे, तो उपाली का यदि हमें शारीरिक स्तूप बनाना है तो उनके शरीर के अवशेषों पर उनका स्तूप बनाना होगा, वही कहलाएगा शारीरिक स्तूप। ठीक है, नेक्स्ट हम बात करते हैं उद्देश्य का स्तूप या फिर उद्देश्यिक स्तूप भी कहते हैं। ठीक है ना, उद्देश्यिक स्तूप क्या होते हैं? जहां पर गौतम बुद्ध या फिर उनके शिष्यों ने भ्रमण किया था, ठीक है ना, यात्राएं की थी, उन जगहों पर बनाए जाने वाले स्तूप क्या कहलाते हैं? वो कहलाते हैं उद्देश्यिक स्तूप। जैसे कि बौद्ध ने अपना प्रारंभिक भाषण या फिर कह सकते हैं अपना प्रवचन कहां पर दिया था? वो दिया था सारनाथ में। तो सारनाथ में अगर बनेगा स्तूप तो कौन सा कहलाएगा? वो कहलाएगा भ्रमण स्तूप या फिर कह सकते हैं उद्देश्यिक स्तूप, क्योंकि वहां पर गए थे गौतम बुद्ध। कह सकते हैं श्रावस्ती में किस प्रकार का स्तूप बनेगा, क्योंकि श्रावस्ती में सर्वाधिक उन्होंने अपने प्रवचन दिए, तो किस प्रकार का बनेगा? तो उद्देश्यिक स्तूप बनेगा, क्योंकि वहां पर उन्होंने भ्रमण किया था।
नेक्स्ट हम बात करते हैं संकल्पित स्तूप। तो संकल्पित स्तूप क्या होते हैं? जैसे कि मानिए मैं बौद्ध धर्म का अनुयायी हूं और मैं बहुत ज़्यादा बौद्ध धर्म में विश्वास रखता हूं और मुझे कोई स्तूप बनाना है, तो मैंने अपनी इच्छा से जो स्तूप बनवा दिया, ठीक है ना, बौद्ध धर्म के समर्पण के लिए मैंने अपनी इच्छा से जो स्तूप बनवाया वो कहलाते हैं कौन से? संकल्पित स्तूप। ठीक है, मतलब अपनी इच्छा से, स्वयं की इच्छा से योगदान देना किसी धर्म को, यानी बौद्ध धर्म को योगदान देना, उनके योगदान के लिए स्तूप बनवाना, वो कहलाते हैं संकल्पित स्तूप। ठीक है, तो ये होते हमारे बौद्ध स्थापत्य चार प्रकार के और स्तूप भी चार प्रकार के। ठीक है, आइए थोड़ा हम बात कर लेते हैं स्तूप पर। देखिए स्तूप के कुछ भाग हैं जिनसे डायरेक्टली क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जैसे कि ये स्तूप पूछ लेगा हर्मिका, ठीक है ना, ऐसे नहीं पूछेगा, ये पूछेगा जो स्तूप होते हैं उसमें सब, सबसे पवित्र स्थान कौन सा होता है, ठीक है ना, कहां से बौद्ध जो होते हैं वो आशीर्वाद देते हैं, स्तूप का कौन सा भाग होता है, ठीक है, कौन से भाग में बौद्ध भिक्षु परिक्रमा करके अपनी पूजा करते हैं, उस भाग को क्या कहा जाता है, ठीक है, कहां पर जातक कथाओं का वर्णन देखने को मिलता है स्तूप पर, इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाएंगे स्तूप को लेकर। ठीक है, एक बार हम बात कर लेते हैं इनके भागों पर, इनसे किस प्रकार, इनके कौन-कौन से भागों के क्या-क्या नाम है। जैसे कि आपको ये वाली पट्टी दिख रही होगी, इसे कहा जाता है वेदिका, इस वाली पट्टी को कहा जाता है वेदिका। यदि हम बात करें इन्हें कहा जाता है गेट, ठीक है ना, ये दरवाजे होते हैं और ये जो पट्टी होती है इसे कहा जाता है वेदिका। आपको ये वाली पट्टी दिख रही होगी स्तूप पर, इसे कहा जाता है मेधी। क्या कहा जाता है इसे? मेधी कहा जाता है। ठीक है, यदि बात करें इस बड़े वाले भाग को, जो कि सबसे बड़ा वाला भाग है, जो कि एक ठोस मिट्टी का टीला होता है, इसे कहा जाता है अंड। ठीक है, ये वाला भाग जो होता है मिट्टी का टीला, इसे अंड कहा जाता है। यदि बात करें आपको ये चौकोर स्थान दिखाई दे रहा होगा, इसे कहा जाता है हर्मिका। क्या कहा जाता है? हर्मिका। यदि बात करें आपको पतली सी डंडी दिखाई दे रही होगी, इसे कहा जाता है यष्टि। ठीक है, क्या कहा जाता है इसे? यष्टि कहा जाता है। आपको तीन छल्ले दिखाई दे रहे होंगे, ये बौद्ध धर्म के तीन प्रतीक हैं। कौन-कौन से? बुद्ध, धम्म और संघ। बुद्ध, धम्म और संघ। ठीक है, फिर से रिपीट करता हूं। देखिए आपको ये पट्टी दिख रही होगी, इसे कहा जाता है वेदिका। ठीक है, इस वाली पट्टी को कहा जाता है मेधी। ठीक, इसे कहा जाता है अंड, इस पूरे बड़े बड़े भाग को अंड कहा जाता है। यदि बात करें इसकी तो इसे कहा जाता है हर्मिका। यदि बीच वाली लाइन की बात करें तो इसे यष्टि कहा जाता है। यदि इन तीन छल्लों की बात करें तो इन्हें बुद्ध, धम्म व संघ कहा जाता है, जो कि बौद्ध धर्म के तीन प्रतीक हैं। ठीक है, आइए एक एक पर अब बात करते हैं, इनसे आपको क्या-क्या याद रखना है। जैसे कि सबसे पहले ये गेट जो होते हैं, इनसे तो आपको पता है, इनसे प्रवेश करना होता है और इन गेटों पर बड़ी अच्छी अच्छी आकृतियां बनी हुई होती हैं। या फिर हम कह सकते हैं यदि किसी स्थान की कहानी या फिर किसी शिष्य के जीवन का वर्णन करना हो तो इन गेटों पर और इस वेदिका पर लिखा हुआ मिलता है। कहीं कहीं पर ये वेदिका बड़ी सुंदर मिलती है देखने के लिए, बड़ी सुंदर सुसज्जित रहती है वेदिका। जैसे कि मानिए बौद्ध धर्म मान लीजिए ये स्तूप हमें देखने को मिलता है सारनाथ में, जहां पर गौतम बुद्ध ने सबसे पहला अपना उपदेश दिया था। यदि सारनाथ में देखेंगे तो फॉर एग्जाम्पल तो इस वाली वेदिका पर पूरा प्रवचन लिख दिया जाएगा या फिर उनके जीवन के बारे में लिख दिया जाएगा इस वेदिका पर, ठीक है। और इसके गेटों पर यदि पूछें कि सबसे सुसज्जित स्थान कौन सा होता है पूरे स्तूप का, तो वो होता है वेदिका और गेट। वेदिका और गेटों पर जातक कथाओं का वर्णन, आकृतियां, चित्रकारी, ठीक है ना, किसी जिसके बारे में या फिर कोई शिष्य क्यों ना हो गौतम बुद्ध का, उसके जीवन का पूरा वर्णन इस वेदिका और इन गेटों पर देखने को मिलता है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं वो है मेधी, ठीक है, मेधी। देखिए जो अवशेष होते हैं, जो अवशेष होते हैं इस मेधी में रहते हैं, ठीक है ना। मान लीजिए जो राख है, जो राख है वो इस मेधी में होगी, ठीक है। जिस शरीर के अवशेष पर ये बनाया जा रहा है वो अवशेष जो होगा इस मेधी में होगा, ठीक है ना, इस मेधी में होगा। नेक्स्ट हम बात करें अंड, तो ये बहुत ठोस आकार का होता है, ठीक है, ये सबसे ठोस आकार का गोला होता है अंदर से। पहले क्या होता था, पहले जब इतनी अच्छी व्यवस्था नहीं थी तो ये मिट्टी के टीले बने हुए होते थे जिससे कि ये बह गए, ठीक है ना। ह्वेनसांग जो चीनी यात्री था उसने एक बात भी कही है अपनी पुस्तक में कि अशोक ने चौरासी हजार, हजार स्तूपों का निर्माण कराया था जो कि नष्ट हो गए। नष्ट क्यों हो गए? क्योंकि उसने मिट्टी के टीले बनवाए थे और वो सभी नष्ट हो गए, बारिश की वजह से या फिर बाढ़ की वजह से वो सभी नष्ट हो गए। बचे कौन से? जिनका पुनर्निर्माण करा दिया गया, जिन्हें पक्का बन करवा दिया गया, वो शेष बचे, बाकी सब नष्ट हो गए, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करें हर्मिका। यदि बात करें हर्मिका, तो हर्मिका सबसे पवित्र स्थान होता है पूरे स्तूप का, पूरे स्तूप का हर्मिका सबसे पवित्र स्थान होता है, ठीक है। यदि बात करें येष्टि, तो येष्टि जो होता है ये कहा जाता है कि गौतम बुद्ध इस येष्टि से ही आशीर्वाद देते हैं, ठीक है ना, इस येष्टि से ही गौतम बुद्ध आशीर्वाद देते हैं। यदि बात करें इन तीन छल्लों की, तो ये होते हैं बुद्ध, धम्म और संघ, यानी बौद्ध धर्म के तीन प्रतीक। बौद्ध धर्म के तीन प्रतीक होते हैं, कौन कौन से? बुद्ध, धम्म और संघ, ठीक, ये तीन छल्ले। तो ये था हमारा स्तूप, ठीक है। पूछा जाएगा मेधी, मेधी क्या होती है, या फिर पूछ लेगा वेदिका क्या होती है, या फिर पूछ लेगा कि जातक कथाओं का वर्णन कहां पर देखने को मिलता है, दे देगा येष्टि, हर्मिका, अंड, मेधी, वेदिका, कुछ भी दे सकता है, तो आपको पता होना चाहिए चीज, ठीक है। और ये वाला जो स्थान होता है इसमें क्या करते हैं, इसमें बौद्ध भिक्षु घूमकर परिक्रमा करते हैं, ठीक है ना। ये वाला जो स्थान होता है, जैसे कि आप मंदिर जाते हैं, मंदिर में चारों तरफ घूम घूम कर अपना परिक्रमा करते हैं, उसी प्रकार इस वाले क्षेत्र में क्या करते हैं, जो बौद्ध भिक्षु होते हैं वो अपनी परिक्रमा करते हैं, ठीक है।
आइए दो तीन हमारे स्तूप है उन पर बात कर लेते हैं। जैसे कि सबसे पहला हमारा सांची स्तूप, ठीक है ना। यदि बात करें सांची स्तूप हमारा कहाँ पर है, तो मध्य प्रदेश में है, ठीक है, कहाँ पर, मध्य प्रदेश में है। यदि बात करें इसका निर्माण किसने कराया था, तो इसका निर्माण अशोक ने कराया था। यदि बात करें इसका पुनर्निर्माण यानी इसको पक्का किसने करवाया था, तो इसका पुनर्निर्माण पुष्यमित्र शुंग ने कराया था, ठीक। नेक्स्ट हम बात करें धम्मेक स्तूप, स्तूप तो धम्मेक स्तूप जो हमारा सारनाथ यूपी में है, इसका निर्माण भी अशोक ने कराया था। नेक्स्ट हम बात करें भरहुत स्तूप, तो भरहुत स्तूप हमारा एमपी में है। कहां पर है, एमपी में हमारा भरहुत स्तूप है। तो इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाएंगे स्तूपों को लेकर, ठीक है। ये जो आकृति है ये है सांची स्तूप की, किसकी है, सांची स्तूप की आकृति है, ठीक। तो इस प्रकार के यहां से क्वेश्चन पूछे जाते हैं स्तूपों को लेकर, ठीक है। तो आपको बड़े अच्छे से कवर करना है स्तूपों को, और कोई भी डाउट हो तो बता देना, ठीक है, स्तूप को लेकर, या फिर आपको कोई टॉपिक पढ़ना हो तो उसे भी आप कमेंट में बता सकते हैं। साथ ही साथ बताते चलिए करें वीडियो कैसी लग रही है, कमेंट, कमेंट सबसे लास्ट में कमेंट में जरूर बता दिया करें, उससे पता चलता रहता है हाँ वीडियो जिसको जैसी लगी वैसा बताएं, अच्छी चाहे बुरी, ठीक। तो एक बार हम रिकॉल कर लेते हैं हमने क्या पढ़ा। देखिए सबसे पहले हमने आज बौद्ध स्तूपों, बौद्ध साहित्य स्थापत्य पर बात कर रहे थे, और बौद्ध स्थापत्य पर हम आने वाले समय में चार चीजों पर बात करने वाले हैं, स्तूप, चैत्य, विहार और स्तंभलेख, जो कि आज हम स्तूप पर बात करने वाले हैं। आने वाले टाइम में हम तीनों चीजों पर बात करेंगे, चैत्य, विहार और स्तंभलेख। यदि बात करें स्तूप की, तो शरीर के अवशेषों, प्रयोग की गई वस्तुओं, भ्रमण किए गए स्थान या फिर स्वयं की इच्छा से बनाई गई मिट्टी के टीले क्या कहलाते हैं, स्तूप कहलाते हैं। यदि बात करें चैत्य, जहां पर भिक्षु और भिक्षुणी अपना पूजा पाठ करते हैं या फिर अपनी शिक्षा ग्रहण करते हैं, उसे चैत्य कहा जाता है, ठीक है ना। जैसे कार्ले चैत्य और भाज का चैत्य, ठीक है, दोनों महाराष्ट्र में है। बिहार की बात करें तो बिहार क्या है हमारे, जहां पर जीवन यापन करते हैं भिक्षु और भिक्षुणी अपने, उसे विहार कहा जाता है। बात करें स्तंभ लेख की, तो किसी को लेख के द्वारा समझाना बौद्ध धर्म के बारे में, वो स्तंभ लेख कहलाते हैं। नेक्स्ट हम बात करें स्तूप, तो स्तूप हमने चार प्रकार के पढ़े, शारीरिक स्तूप, पराभौमिक स्तूप, उद्देश्यिक स्तूप और संकल्पित स्तूप। यदि बात करें शारीरिक स्तूप, तो शरीर के अवशेषों पर बने स्तूप शारीरिक स्तूप, प्रयोग की गई वस्तुओं पर बने स्तूप प्राभौमिक स्तूप, भ्रमण किए गए स्थानों पर बने स्तूप उद्देश्यिक स्तूप, स्वयं की इच्छा से बनवाए गए स्तूप संकल्पित स्तूप, ठीक है। उसके बाद हमने स्तूप की संरचना को देखा, जैसे कि ये जो पट्टी होती है इसे वेदिका कहा जाता है और इन्हें गेट कहा जाता है। वेदिका और गेटों पर बड़ी अच्छी जातक कथाओं, चित्रकारी और किसी के बारे में वर्णन जो देखने को मिलता है इनके ऊपर ही देखने को मिलता है। वेदिका सबसे ज्यादा सुसज्जित भाग होता है पूरे स्तूप का। बात करें मेधी, तो अवशेष जो होते हैं इस मेधी में रखे हुए होते हैं। यदि बात करें ठोस भाग क्या होता है, इसे अंड कहा जाता है। इस वाले भाग को, चौखुंटे भाग को हर्मिका कहा जाता है और इस पतली वाली डंडी को यष्टि कहा जाता है। हर्मिका सबसे पवित्र स्थान होता है और यष्टि जो होता है इसी से गौतम बुद्ध अपना आशीर्वाद देते हैं। यदि बात करें इन तीन छल्लों की, तो बौद्ध धर्म के तीन प्रतीक हैं, बुद्ध, धम्म और संघ।
बुद्ध धम्म और संघ। ठीक है, तीन स्तूपों पर बात करें तो सांची स्तूप हमारा एमपी में है, जिसका निर्माण अशोक ने कराया था और ये पुनर्निर्माण इसका पुष्यमित्र शुंग ने कराया था। बात करें धम्मेक स्तूप की तो सारनाथ यूपी में है धम्मेक स्तूप, जिसका निर्माण भी अशोक ने कराया था। यदि बात करें भरहुत स्तूप तो ये भी हमारा मध्य प्रदेश में पड़ता है। ये जो आकृति आपको दिख रही है ये हमारी सांची स्तूप की है। ठीक है, तो ये थी आज की हमारी वीडियो art and culture के अंतर्गत ये हमारी दूसरी वीडियो है। इससे पहले हमने किस पर बात की थी? मंदिर कला शैलियों पर बात की थी बड़े अच्छे से, और समझा भी था उन्हें डिटेल में। और आज स्तूपों पर बात की है। इसी प्रकार हम बड़े अच्छे से डायग्राम से कवर करते हुए चलेंगे पूरे art and culture को। ठीक है, art and culture को ऐसे ही पढ़ना पड़ेगा, समझना पड़ेगा। समझना क्या, इसे दिमाग और दिल दोनों में बैठाना पड़ेगा, क्योंकि art and culture बड़ी आसानी से यूट्यूब पर अवेलेबल नहीं है। तो आप बिल्कुल आसानी से बड़े अच्छे से पढ़ते हुए चलें। कोई दिक्कत हो तो आप बता सकते हैं, ठीक है ना, कमेंट में। और साथ ही साथ बताना कि वीडियो कैसी लगी। जो भी नोट्स बनाए इस डायग्राम को साथ ही साथ बनाकर चले, ऐसा ना हो कि हर्मिका लिख लिया उसके अगर विशेषता लिख ली, नहीं, डायग्राम जरूर बनाना है। डायग्राम बनाना है प्लस नोट्स बनाने हैं। जो मैंने बोला सब कुछ लिखते हुए चलना है। जैसे कि मैंने इन दोनों के बारे में बताया, टोटल लिखना है आपको, ठीक है। और छोटे एग्जाम से लेकर बड़े एग्जामों में यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो आपको कवर करना है। सबसे पहले तो नोट्स बनाने हैं, वीडियो को कम से कम दो बार देखना है। पहली बार में आसानी से सुनना है, दूसरी बार में आपको नोट्स बनाने हैं ताकि कोई गलती ना हो, ठीक है। और साथ ही साथ वीडियो के बाद कमेंट में बताना है वीडियो कैसी लगी, ठीक है। अच्छी लगी तो उसे लाइक और शेयर करना, और जो चैनल पर नहीं है उसे सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक आप अपना अच्छे से रिवीजन करना। ये art and culture की दूसरी वीडियो है, जिन्होंने पहली वीडियो नहीं देखी है वो पहली वीडियो जरूर देखना जाके, ठीक है, जिसमें हमने मंदिर कला शैलियों की बात की थी। उसे आप आई बटन पर क्लिक करके भी देख सकते हैं या फिर एंड स्क्रीन पर भी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।